चैप्टर हम रीड कर चुके हैं और अब हम इसके प्रश्न उत्तर करेंगे। गाँव में गधे और कुत्ते को किसने पाला था? किसने पाला था? धोबी ने। मालिक का व्यवहार गधे और कुत्ते के प्रति कैसा था? न्यायपूर्ण, समान या भेदभावपूर्ण था? भेदभावपूर्ण था। दिन भर काम लेकर धोबी गधे के प्रति क्या किया करता था? क्या करता था? वह गधे की टांगे बांधकर उसे छोड़ देता था। धोबी के घर कुत्ता क्या कार्य किया करता था? दरवाजे पर बंधा हुआ भौंका करता था। गधे की समझ में यह बात न आती थी कि कुत्ता उससे अधिक सुंदर क्यों है? कुत्ता इतने मधुर स्वर में किस प्रकार भौंक पाता है या उसे क्यों मारता है? वह कुत्ते से प्रेम क्यों करता है? तो सही ऑप्शन होगा हमारा, मालिक उसे क्यों मारता है, वह कुत्ते से प्रेम क्यों करता है? खैर क्वेश्चन है हमारा, कविता की छूटी हुई पंक्तियाँ लिखिए। ये आपको कविता से देखकर फिल करनी है और प्रश्न उत्तर, लिखित प्रश्न उत्तर आपको अपनी नोटबुक में करने हैं। धोबी ने अपने घर कौन कौन से जानवर पाल रखे थे? कौन कौन से जानवर पाल रखे थे? धोबी ने अपने घर एक गधा और एक कुत्ता पाल रखे थे। धोबी गधे से क्या कार्य लेता था? क्या कार्य लेता था? गधा दिन भर धोबी के कपड़े धोता रहता था। गधे के मन में क्या उच्च पद पाने की लालसा थी? गधे के मन में था कि वह दरवाजे पर रेंके और चोरों के आने की खबर मालिक को दे और आनंद से घर में रहे, मार का कोई डर ना हो और खाने को बहुत अच्छे अच्छे माल मिले। चोरों को देखकर गधे ने क्या सोचा, वह क्या किया? चोरों को देखकर गधे ने सोचा कि मुझे अवसर का लाभ उठाना चाहिए और ज़ोर ज़ोर से रेंकने लगा। धोबी ने गधे का डंडों से स्वागत किया। इससे क्या अभिप्राय है? धोबी ने गधे का डंडों से स्वागत किया। इसका अभिप्राय यह है कि जिसका काम उसी को अच्छा लगता है, दूसरा अगर करता है तो उसे डंडे लगते हैं। ओके बच्चों।